नमस्कार, आप सभी को स्वागत करता हूं गुरुकुल the awesome knowledge channel में। आशा करता हूं आप सब स्वस्थ हैं और आप लोग की आध्यात्मिक उन्नति आगे बढ़ रही है। मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं उन लोगों को जो मेरे बारे में प्रार्थना करते हैं और उन लोगों को भी धन्यवाद देना चाहता हूं कि जो लोग डिसलाइक मारते हैं और आके बुरे वाला कहते हैं, क्योंकि पता नहीं क्यों कभी भी कोई हमें हमारे साथ कोई कुछ गलत करने की कोशिश करता है, कुछ भी करता है, माता रानी मेरे जीवन में दस गुना ज़्यादा अच्छा फल दे देते हैं। ये पता नहीं कैसे होता है, मुझे बिल्कुल भी मतलब मुझे आज तक यकीन नहीं हो रहा है। मैं आप सभी को कहना चाहता हूँ, वैसे कि आप लोग जानते हैं कि मैं जो है पहले एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर था, यानी वो काम करता था, बहुत कुछ चलता रहता था मेरे जीवन में, बेंगलोर में रह के काम करना, ये सारे चीज़। फिलहाल ही मैंने कुछ चीज़ शुरू किया था बहुत दो तीन साल पहले। हालांकि इस चीज़ के बारे में मैं किसी को नहीं बताया था, अपने आप ही कुछ कुछ इस रिलेटेड काम कर रहा था। और रिसेंटली मुझे बहुत बड़ा प्रोजेक्ट मिला है, इतना बड़ा प्रोजेक्ट कि जिसके बारे में मैंने कभी कल्पना नहीं किया था। और ऊपर से मैं आपको एक बात भी कहना चाहता हूँ, अभी मेरे पास 30 से 40 कम से कम अनुष्ठान के अभी पूरी तरह से डिटेल आ गई है जिनके अनुष्ठान करना है। और इसके लिए पूरी तरह से हमने एक प्रकार की जो आ, मंदिर का सेटअप किया है, उसमें सारे प्रकार के अनुष्ठान चलेंगे और बहुत सारे काम है। इसीलिए मैं आप सभी को एक बात कहना चाहता हूँ कि फ़िलहाल अभी कम से कम पता नहीं कुछ दिन के लिए 10-15 दिन या 20 दिन या एक महीने तक मैं जो है पेड गाइडेंस को कम्प्लीटली स्टॉप करता हूं। लेकिन आप लोगों को विचलित होने वाली बात नहीं है, जिन लोगों का गाइडेंस चल रहा है उनकी गाइडेंस चलेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और एक बात कहूँगा कि मैं भी 15-20 दिन के बाद पूरी तरह से जो है दोनों ईमेल आईडी पूरा शट डाउन कर दिया जाएगा, यानी उसमें कोई भी प्रकार की रिप्लाई नहीं दिया जाएगा। अगर बाद में अगर कभी पेड गाइडेंस किया तो पेड गाइडेंस लिया तो मैं आपको पूरी तरह से बताऊँगा किस पद्धति में करना है, क्या करना है, क्योंकि मेरे पास इतना काम है अभी, इतना काम है जो कि मैं अगर एक साल तक भी सारे चीज़ को करूँगा तो वो मुझे ख़त्म होने का नाम नहीं लेगा, क्योंकि बहुत सारे काम आए और जो आए हैं किसी किसी ग्यारह दिन का अनुष्ठान, किसी का इक्कीस दिन का अनुष्ठान, किसी का इकतालीस दिन का अनुष्ठान, लाखों मंत्र जाप वगैरह। ये मैं एक बात को बता दूं क्योंकि मैं बहुत दिनों से दूसरी प्रकार के माध्यम से काम करता हूं और लोगों तक मेरी जो है, मेरे साथ जो भी जुड़े हुए हैं लोग, वो मैक्सिमम लोग जो है इंडिया से बाहर हैं, जो इंडिया से बाहर में हैं, जो कि मुझे विभिन्न प्रकार माध्यम से संपर्क करते हैं और मेरे उनका अनुष्ठान चलता रहता है, ठीक है। तो इसीलिए उन्होंने क्या कहा कि एक्चुअली पेंडिंग सब कुछ पड़ा था, हालांकि अभी भी जो है, अभी भी लॉकडाउन का स्थिति है, लेकिन जो है पूरी तरह से एक मंदिर मिला है और जिस मंदिर में हम पूरी तरह से अनुष्ठान कर सकते हैं और ब्रह्म मुहूर्त में हमारे मंदिर में भी एक डेढ़ घंटा में जो जो काम हो सकता है हो जाएगा। कम से कम सौ डेढ़ सौ लोगों का हवन, maha Mrityunjaya का अनुष्ठान और रुद्राभिषेक अनुष्ठान, kalsarpa yog शांति, आप कहो तो मतलब कम से कम मैं क्या बताऊं, मैं तो मेरी खुशी की सीमा नहीं रही है, क्योंकि आ, कहते हैं ना कि भगवान का घर देर होता है लेकिन कभी अंधेरा नहीं होता है। देर से आए लेकिन बहुत ज़बरदस्त आए, क्योंकि देखो अभी तो चार पाँच महीने से पूरी तरह से काम नहीं, बहुत ही कम कम काम था, यूट्यूब में थोड़ा बहुत काम करना पड़ रहा था। आप सभी को पता है कि ये spritual लाइन का जो आ, सारे होता है, क्या कहाँ से क्या मिलता है क्या नहीं। बाकी जो दूसरे जो लोग होते हैं जो भंडगिरी करते हैं, बात तो अलग है, लेकिन हम जैसे पंडित जो लोग, हमारा जो अनुष्ठान पूजा पाठ में ही काम धाम चलता रहता है, क्योंकि हम पंडित है भाई, काम करेंगे पूजा करेंगे तो पैसा लेंगे, ठीक है। रातों रात ना ही चमत्कार का दावा करते हैं ना ही कुछ करते हैं, तो इसलिए जो चमत्कार की दावा करते हैं अगर दुनिया डूब भी जाए तो उनका कोई दिक्कत वाली बात नहीं, क्योंकि वही लूटने में लगते हैं, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं। और सबसे बड़ी बात है कि ये मैं जो अकेला नहीं कर रहा हूँ, मेरे साथ मैं कम से कम पूरी तरह से छः सात ब्राह्मण को लेके करवा रहा हूँ। यानी आप सोच सकते हो हर ब्राह्मण की जो है, जो मेरे साथ जुड़ेंगे अभी, उनकी भी पूरी तरह से उन्नति होगी और पूरी तरह से प्रोसेस शुरू हो चुका है। हालांकि अभी आ, क्या बताऊं, आज आ, मेरे पास कोई शब्द नहीं है, इसीलिए मैं कहता हूं ना, जो कोई गाली देता है उसे गाली देने दो, जो कोई बुरा करता है बुरा करने दो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। माता रानी जब भी देती हैं तो छप्पर फाड़ के देती हैं, और हर साल नवरात्र से पहले किसी ना किसी तरह से मेरे पास ऐसा ही चीज़ आता है, जो कि अभी मुझे लगता है मुझे मतलब माता रानी की दया से अभी कुछ मतलब कोई दिक्कत ही नहीं है, मतलब पूरी तरह से। इसीलिए तो कहता हूँ कि माता रानी की उपासना करो, भोलेनाथ की उपासना करो, क्यों बेकार की ये अंधविश्वास वाले साधना में जा रहे हो, ये भूत प्रेत जिन जिनात बेताल ये सारे कुछ होने वाला नहीं है। हमेशा भक्ति ही करो। देखो किसी ने क्या बिगड़ पाया, कुछ बिगाड़ पाया क्या? कुछ नहीं बिगाड़ पाए। अभी तो देखो मैं तो यही कह रहा हूँ कि डेढ़ साल एक साल जो मेहनत किया उससे दस गुना, उससे दस गुना एक साल में मैंने जो कमाया था, कुछ भी किया था, जो भी है, चाहे वो गाइडेंस है, कुंडली विश्लेषण कुछ भी, ये कम से कम उससे दस गुना मैं तीन चार महीने में कमा लूँगा। अभी तो ऑलरेडी उसका तीन गुना कमा चुका हूँ। तो इससे क्या होगा, मैं जो अच्छे काम करता हूँ, जिस प्रकार से मिलाप में डोनेशन देना या फिर किसी प्रकार की ऑर्गेनाइजेशन को जो फूड डोनेशन देना या फिर पूजा पाठ सबके लिए करना, कुछ करना, कहीं पे दान देना, ये सारे चीज़ बढ़ जाएगा। इसीलिए मैं आपको गर्व धन्य धन्य धन्यवाद देना चाहता हूँ, बोथ लाइकर्स बोथ डिसलाइकर्स, जो कि पूरी तरह से मुझे सपोर्ट करते हैं, क्योंकि आप जब डिसलाइक मारते हो मेरी वीडियो की क्वालिटी और भी ज़्यादा अच्छा आता है, ठीक है। इसीलिए मैं आपको भी धन्यवाद देना चाहता हूँ, क्योंकि आप लोगों ने कम से कम मेरी कमियां निकाली, मुझे गाली दिया, मुझे बहुत सारे बात बोले, विभिन्न प्रकार की फेक आईडी बना के लड़कियों का नाम पे आप बात करते हो, इससे मुझे बहुत आ, कुछ दिक्कत नहीं होता। क्योंकि देखो ये जो काम है ना, क्योंकि जितनी दो साल यूट्यूब में जैसे हम जब काम करेंगे आपको यही लगता है कि इन लोगों का बस यूट्यूब ही एक ही सहारा है, ऐसा है, ऐसा नहीं है। माता रानी ने पूरी भंडार खोल के रखा है, माता रानी है तो कुछ दिक्कत वाली बात नहीं है। तो इसीलिए जो दो साल की जो काम है वो पूरी तरह से किया जाएगा। इसीलिए मैं आपको एक बात भी कहना चाहूँगा, क्योंकि अभी जो वीडियोज़ आएंगे वो बहुत ही टाइम में आएंगे, यानी पाँच दिन सात दिन, ठीक है, सेवन डेज़ या टेन डेज़ एट डेज़ या फिफ्टीन डेज ऐसे वीडियोज़ आएंगे। लेकिन वीडियो बहुत ही ज़बरदस्त आएगा, क्योंकि मेरे पास हमेशा दस पंद्रह बीस वीडियो का रिकॉर्डिंग ऑलरेडी है, तो उसको मैं क्योंकि समय के हिसाब से करके रखा हूँ, बीच बीच में उसको छोड़ूंगा और आप उसको देखिए। और मैं ये भी कहूँगा कि आप लोग को मुझे आ, मुझे किसी चीज़ को समझाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जिस प्रकार से आप लोग मेरे वीडियो के माध्यम से ज्ञान लेते हैं, पूरी तरह से सटीक ज्ञान मिलता है आप लोगों को, और इसमें कोई डाउट होने वाली बात नहीं है। आपको इधर उधर भटकने वाली कोई जगह पे जाना नहीं है, क्योंकि उसमें आपको कोई लाभ होने वाला नहीं है, क्योंकि वो लोग खाली आपको लूटेंगे और जब आपकी शोषण करने के बाद आपके पास कुछ रहेगा ही नहीं। यही लोगों का है, क्योंकि भंड गुरुओं का अभी लगा है मेला, सेल्स लगा है, तो इसलिए आप थोड़ा ध्यान रखिए, सात्विक साधनाएं करें और आपकी जीवन को मंगलमय बनाएं। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी का जीवन मंगलमय हो। आपने मुझे इतना कुछ दिया है, जो काम मैं एक साल तक मेहनत करके जो काम नहीं किया था, इस 15-20 दिन में उससे 10 गुना ज़्यादा समृद्धि, शक्ति और सारे चीज़ आने वाले हैं और कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। ऑलरेडी 50% आ चुके हैं। मैं आपकी बा-, आपकी जो सपोर्ट कभी नहीं भूल-, भूलूंगा। जिस प्रकार के जितने सारे मेरे सब्सक्राइबर हैं सभी को करवत कोटि कोटि धन्यवाद। जिस तरह से आप लोग मुझे सपोर्ट कर रहे हैं, आपकी ये एहसान कभी भूला नहीं जाएगा। हर दिन आप लोगों के नाम पे गुरुकुल के परिवार के जितने भी सारे लोग हैं, चाहे वो कोई निंदा करे, गाली दे, कुछ भी करे, लेकिन ओम शांति, सभी का कल्याण हो, सभी का भला हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अरे आप लोग अच्छे रहोगे, खुश रहोगे, आप लोग काम करोगे तो हमें भी बहुत शांति होगी। इसलिए बार बार कहता हूँ, जिन लोगों का भी, जिन लोगों का भी अभी पेड गाइडेंस चल रहा है, जो 10, 15 या 20 लोग हैं, उनकी चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। मेरे कोई ना कोई जो है, अ, मित्र वगैरह आपको रिप्लाई कर, मैं करूँगा, या फिर कोई अगर मैं व्यस्त रहा तो वो करेंगे। चिंता करने वाली बात नहीं है, आपके साथ बहुत जल्द बात होगा। अगर किस अभी फ़िलहाल ये कहूँगा कि अभी अनिर्दिष्ट काल पर के लिए जो है पेड गाइडेंस को स्टॉप रखा गया है, हो सकता है 15 दिन बाद भी शुरू हो सकता है, अ, दूसरे माध्यम से या फिर, अ, कुछ भी हो। तो आप लोग कृपया शांति बनाए रखें, वीडियो को देखें और इस तरह से गुरुकुल की परिवार को सपोर्ट करते जाए। जय माँ चंडी, जय भगवती, जय महावीरभद्र।